तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे बीटेक आईटी और BCA कोर्स के बीच आपसे मैं Course Comparison में आपसे इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। और साथ में दोस्तों मैं आपसे इन कोर्सेज का आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आपसे मैं डिस्कस करूंगा। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के खत्म होने के बाद उन वीडियोस को भी जरूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर आपसे मैं बात करूं बीटेक आईटी कोर्स के बारे में, तो बीटेक का मतलब होता है बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी और आईटी का मतलब होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो BTech Information Technology का कोर्स एक डिग्री कोर्स है जो कि जय कोर्स चार वर्ष का कोर्स होता है, जिसमें कुल आठ सेमेस्टर होते हैं। तो इस कोर्स के माध्यम से स्टूडेंट्स को information security, software development, business software, maintaining of databases और नेटवर्क्स के बारे में स्टूडेंट्स को स्टडी करवाया जाता है। तो इसमें आपको कोई इंफॉर्मेशन को स्टोर, प्रोटेक्ट, प्रोसेस और ट्रांसमिट करना सिखाया जाता है। तो इस कोर्स को करने के बाद आप programmer, software developer, IT analyst की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। तो अगर आपसे मैं BCA कोर्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो BCA का मतलब होता है बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशंस, जो कि जय कोर्स तीन वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल छह सेमेस्टर होते हैं। तो इस कोर्स के बारे में आपको computer applications, basic programming, web designing, database management, computer hardware और सॉफ्टवेयर के बारे में एक्सेट्रा चीजें आप स्टडी करते हो। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि जो बीटेक आईटी है उसका जो मेन फोकस है वो software development, database management, networking, programming languages आदि के ऊपर है। पर BCA का जो मेन फोकस होता है वो दोस्तों कंप्यूटर के कोर साइंस सब्जेक्ट्स के ऊपर होता है, जैसे कि programming languages, basic data structures, algorithms आदि। वैसे तो ये दोनों कोर्सेज काफ़ी बेस्ट हैं, लेकिन जो स्टूडेंट है वो अपनी पर्सनल इंटरेस्ट के ऊपर किसी भी एक कोर्स को वह सेलेक्ट कर सकता है। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि जिन्हें आप इन कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो सबसे पहले अगर दोस्तों मैं आपसे बात करूं BTech Information Technology कोर्स के बारे में, तो इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो 12th की जो क्लास है वो उसे आपको साइंस के सब्जेक्टों के साथ आपको पास करनी पड़ेगी, जिसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और जो मैथमेटिक्स का जो सब्जेक्ट है वो आपको कंपलसरी पढ़ना ही पड़ेगा, तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और दूसरी तरफ अगर आपको BCA कोर्स में एडमिशन लेना है तो इसके लिए सिंपली आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। पर ज़्यादातर जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो उन्हें प्रेफर करती हैं जिन्होंने 12th की क्लास में मैथ और जो इंग्लिश का जो सब्जेक्ट है वो उन्होंने पढ़ा हो। पर काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज के हिसाब से इन कोर्सेज का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कुछ डिफरेंट भी हो सकता है।
तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BTech Information Technology और BCA कोर्स के बीच आपसे मैंने Course Comparison मैंने आपसे इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।